मैं श्रीकांत मंडल पीजीटी मैथमेटिक्स देवघर, झारखंड से हूँ। मैं आज आप लोगों को Complex number का संक्षिप्त परिचय देने जा रहा हूँ। हम लोग वास्तविक संख्याओं से परिचित हैं और हम ये भी जानते हैं कि एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर ज़ीरो का कोई वास्तविक हल नहीं है। इसलिए वास्तविक संख्या प्रणाली को एक बृहत संख्या प्रणाली में विकसित करने की आवश्यकता है, ताकि एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर ज़ीरो जैसे समीकरणों का हल प्राप्त हो। इसके लिए हम लोग स्क्वायर रूट माइनस वन बराबर आई मान लेते हैं, जिससे हमें आई स्क्वायर बराबर वन प्राप्त होता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि I x square plus one बराबर ज़ीरो समीकरण का एक हल है। तो हम ये देखते हैं कि ये जो हल प्राप्त हुआ, ये एक वास्तविक हल नहीं है, ये एक सम्मिश्र संख्या है। तो हम जानते हैं कि सम्मिश्र संख्या क्या है। तो आइए देखते हैं कि a प्लस आई बी प्रारूप वाली संख्या जिसमें a और b वास्तविक संख्या हो को एक सम्मिश्र संख्या कहते हैं। इसको हम लोग z बराबर a प्लस आई बी के रूप में लिखते हैं। इसमें दो तत्व हैं, a और b, दोनों वास्तविक संख्या है। इसमें a को सम्मिश्र संख्या का वास्तविक भाग कहते हैं, जिसे आर ई जेड से निरूपित किया जाता है, जबकि b संख्या को सम्मिश्र संख्या का काल्पनिक भाग कहते हैं, जिसे I am Z से निरूपित किया जाता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि z बराबर टू प्लस फोर आई एक सम्मिश्र संख्या है, जिसमें इसका वास्तविक भाग दो है और इसका काल्पनिक भाग चार है। तो ये हमने देखा कि सम्मिश्र संख्या दो वास्तविक संख्याओं का एक मिला हुआ रूप है। तो क्या ये वास्तविक संख्या से किस प्रकार भिन्न है? तो इसे जानने के लिए हम इसका ज्यामितीय रूप देखेंगे। जैसा कि हम जानते हैं, सभी वास्तविक संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित किया जा सकता है। तो क्या सम्मिश्र संख्याओं को भी संख्या रेखा पर निरूपित किया जा सकता है?
सम्मिश्र संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित नहीं किया जा सकता है। तो सम्मिश्र संख्याओं को निरूपित करने के लिए हमें एक तल की आवश्यकता होती है और हम देख चुके हैं कि z बराबर टू प्लस फोर आई एक सम्मिश्र संख्या है जो क्रमित युग्म दो चार के संगत है। तो सम्मिश्र संख्याओं को हम एक तल में जो क्रमित युग्म के संगत है उसको इस तल में निरूपित कर सकते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कि z बराबर टू प्लस फोर आई के लिए हमें इस तल में एक बिंदु a बराबर दो फोर प्राप्त हो रहा है। इसमें जो क्षैतिज तल है, इस क्षैतिज तल को हम लोग वास्तविक अक्ष कहते हैं और इसमें जो ऊर्ध्वाधर तल है इसको हम लोग काल्पनिक अक्ष कहते हैं। और जिस तल पर हम लोग सम्मिश्र संख्याओं को प्रदर्शित करते हैं उस तल को सम्मिश्र तल या आर्गंड तल कहते हैं। अब हम देखते हैं कि z बराबर x प्लस आई वाई एक सम्मिश्र संख्या है जिसको हम लोग बिंदु पी एक्स वाई से निरूपित कर सकते हैं। अब अगर हम बिंदु O से P को मिलाते हैं तो हमें एक रेखाखंड प्राप्त होता है। इसकी लंबाई पाइथागोरस प्रमेय से हमें प्राप्त होगा square root x square plus y square. इस दूरी को सम्मिश्र संख्या z का मापांक कहते हैं और इसे मॉड z से निरूपित करते हैं। बिंदु पी एक्स वाई सम्मिश्र संख्या जेड एक्स वाई का ज्यामितीय निरूपण है और हम देखते हैं कि क्यू एक्स माइनस वाई बिंदु P का दर्पण प्रतिबिंब है और इसके संगत हमें सम्मिश्र संख्या x माइनस आई वाई प्राप्त होता है। इस सम्मिश्र संख्या को संख्या z बराबर x प्लस आई वाई का संयुग्मी कहते हैं। तो इस प्रकार हम देखें कि सम्मिश्र संख्या क्या है और उसको ज्यामितीय रूप में हम लोग कैसे प्रदर्शित कर सकते हैं।